Hello friends, so welcome in electrical mantra और मैं हूं आपका दोस्त गोविंद शर्मा। आज का जो हमारा टॉपिक है दोस्तों वो है resistance with length and area of conductor, यानी कि अगर हम कंडक्टर की जो लेंथ है उसको घटाएं या बढ़ा दें तो हमारे रेजिस्टेंस पर क्या असर पड़ता है, और अगर हम कंडक्टर का जो एरिया है, cross section area of conductor है, उसको इंक्रीज कर दें या फिर डिक्रीज कर दें तो हमारे जो रेजिस्टेंस होता है कंडक्टर का उस पर क्या फर्क पड़ता है। तो बने रहे मेरे साथ, देखते हैं क्या-क्या होता है इस वीडियो में। तो सबसे पहले अगर मैं बात करूं, हम जो कंडक्टर यूज करते हैं वो मेनली एल्यूमिनियम्स का यूज करते हैं, कॉपर का यूज करते हैं और भी बहुत सारे कंडक्टर हो सकते हैं, एज पर नीड हम यूज कर सकते हैं। सबसे पहले तो ये हमें क्या करना पड़ता है, जहां हमारा स्टेशन होता है उस स्टेशन से बहुत दूर तक भी हमें केबल क्या करनी पड़ती है, लाइन करनी पड़ती है। तो उन केबल का जो रेजिस्टेंस होता है डिस्टेंस के साथ, यानी कि लेंथ के साथ इंक्रीज करेगा या डिक्रीज करेगा, ये बहुत सारा पंगा रहता है। अगर हम अपना जो कंडक्टर है उसका एरिया, यानी कि उसका एरिया का मतलब क्या है, उसकी मोटाई को घटाएं या बढ़ाएं तो रेजिस्टेंस घटेगा या बढ़ेगा, ये बिल्कुल एक पंगा रहता है। ठीक है, तो चलते हैं इस वीडियो में देखते हैं क्या होता है। तो जो फार्मूला होता है, फार्मूला क्या बोलता है, फार्मूला बोलता है, हमारा जो फार्मूला है वो, वो क्या बोलता है, हमारा जो फार्मूला बोलता है दोस्तों वो बोलता है R is directly proportional to L upon A. क्या बोलता है formula, R is directly proportional to L upon A, यानी कि जो हमारा रेजिस्टेंस होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है L अपॉन ए के। तो यहां अगर इस फार्मूले को डिकोड करें, इस फार्मूले को डिकोड करें तो R is directly proportional to length and R is inversely proportional to area. इसका मतलब क्या है, फर्स्ट वाले का मतलब क्या है, R is directly proportional to L, यानी कि लेंथ के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। इसका मतलब ये है अगर मैं लेंथ को इंक्रीज करूंगा तो रेजिस्टेंस भी इंक्रीज हो जाएगा। क्या, अगर मैं लेंथ को इंक्रीज करूंगा तो रेजिस्टेंस भी इंक्रीज हो जाएगा। तो स्टार्टिंग में ये केस लेते हैं, अगर लेंथ को इंक्रीज करेंगे तो हमारा रेजिस्टेंस भी इंक्रीज होगा। एक एनालॉजी से मैं आपको समझा रहा हूं कि एनालॉजी से आप कैसे समझ सकते हैं। मान लेते हैं फर्स्ट टाइप में, यहां पर आपको दिख रहा होगा जो हमारा कंडक्टर है उसकी जो हमने लेंथ ली वो एल ली, ठीक है, लेंथ जो हमने स्टार्टिंग में ली वो एल ली, ठीक है, और हमने कुछ लेंथ इसकी इंक्रीज कर दी। मान लेते हैं स्टार्टिंग में हमारे पास जो कंडक्टर था वो एल था, किसी भी कारण से हमें क्या करना पड़ा, उतने ही साइज का कंडक्टर और उसकी लेंथ हमें इंक्रीज करनी पड़ेगी। हम दूसरा कंडक्टर लेके आए जिसकी लेंथ थोड़ी इंक्रीज थी तो इंक्रीज मैंने किया, तो अब इसका रेजिस्टेंस फर्स्ट वाली के मुकाबले ज्यादा होगा। क्या सेकंड वाली जो हमारी केबल है जिसकी हमने लेंथ इंक्रीज की है उसका रेजिस्टेंस ज्यादा होगा। आप ये समझेंगे कैसे, मान लेते हैं एक छोटा सा पाइप है, एक छोटा पाइप है दो तीन फीट का, क्या दो फीट का मान लेते हैं एक पाइप है, उससे हमने पानी गुजारना है तो हमें कम प्रेशर लगाना पड़ेगा एज कंपेरिजन टू पाँच फीट के पाइप के या फिर उससे भी ज़्यादा, मान लेते हैं सौ फीट का पाइप है तो कम प्रेशर यूज करना पड़ेगा। 200 फुट के प्रेशर, 200 फुट के पाइप में अगर हमें पानी गुजारना होगा तो ज़्यादा हमें प्रेशर इंक्रीज करना पड़ेगा। क्यों इंक्रीज करना पड़ेगा? क्योंकि वो पानी को अपोज करेगा, उसकी लेंथ अपोज करेगी उस पानी को। तो आप यहाँ भी समझ सकते हैं, अगर इसकी लेंथ की वैल्यू अगर हमने पाइप में भी इंक्रीज की थी तो प्रेशर हमें ज़्यादा करना पड़ा था, और अगर हम यहाँ कंडक्टर की भी लेंथ इंक्रीज कर देते हैं तो हमें resistance ज़्यादा देना पड़ेगा, यानी कि प्रेशर था जो वो बढ़ाना पड़ेगा, यानी ठीक है वो resistance ज़्यादा हो गया था, वहाँ पर उसकी जो पाइप की जो हमारी क्या थी वाल्स थी वो अपोज कर रही थी, यहाँ पर ये resistance अपोज करेगा हमारी पावर को, हमारे वोल्टेज को, हमारे करंट को, सॉरी, ठीक है। तो हम हमेशा लेंथ इंक्रीज करेंगे किसी भी कंडक्टर की तो हमारा जो resistance है वो इंक्रीज हो जाएगा। इस फार्मूले से आप देख सकते हैं सेम ऐसा ही यहाँ होता है। यहाँ क्या होता है, अगर हम क्रॉस सेक्शन एरिया को बढ़ा देते हैं तो हमारा resistance घट जाता है। तो ऐसा क्यों है? ये क्रॉस सेक्शन एरिया क्या होता है, मान लेते हैं कोई भी कंडक्टर है, वो ऐसे उसकी कुछ मोटाई रही होगी और उसका कोई यहाँ पर डायमीटर, ये सर्कल बनेगा, एक डायमीटर रहा होगा उसका, डायमीटर से हम एरिया उसका निकाल सकते हैं पूरा। क्या निकाल सकते हैं हम, अपने जो हमारा कंडक्टर होता है उसका एरिया निकाल सकते हैं। अगर ये आर की वैल्यू या फिर ये डायमीटर की वैल्यू अगर इंक्रीज होगी तो एरिया की वैल्यू भी इंक्रीज होगी, और एरिया की वैल्यू इंक्रीज होगी तो जो हमारा कंडक्टर है उसकी मोटाई भी इंक्रीज होगी। यानी कि अगर मैं यहाँ पर एरिया वन ले रहा हूँ, एरिया मैंने कम एरिया लिया यहाँ पर, यहाँ पर ज्यादा एरिया लिया, यानी कि एरिया बढ़ाने से क्या हुआ, हमारे जो कंडक्टर था उसकी जो मोटाई थी वो ज्यादा होगी एज कंपेरिजन टू फर्स्ट के। तो अब आप एक एनालॉजी से आप समझ सकते हैं कि जो हमारा जो छोटा पाइप होता है ना, हमारा जो मतलब कम मोटाई का पाइप होता है, उससे जो हम पानी गुजारते हैं ना, उसके लिए हमें ज्यादा प्रेशर चाहिए एज कंपेरिजन टू मोटे पाइप के। यानी मोटे पाइप में तो ईजिली हमारा क्या होता है, मोटे पाइप में इजीली हमारा पानी चला जाता है तो उसमें resistance कम होता है इसका मतलब। और जो हमारा नैरो पाइप होता है उसमें हमें जल्दी जल्दी पानी यानी कि प्रेशर से पानी गुजारना पड़ेगा, उसका resistance ज्यादा होता है। तो हम अगर एरिया को, एरिया को अगर हम इंक्रीज कर रहे हैं तो resistance की वैल्यू घट जाएगी। ये हमें यहां से सीखना था। एरिया की वैल्यू इंक्रीज करेंगे तो यानी कि मोटाई भी इंक्रीज होगी, अगर मोटाई इंक्रीज होगी तो हमारा resistance कम होगा किसी भी कंडक्टर का। ये बात आप यहां से ध्यान रखेंगे। तो ये क्वेश्चन जो पूछेगा वो क्वेश्चन पूछेगा, अगर मैं लेंथ को दोगुना कर दूं, अगर किसी कंडक्टर को, कंडक्टर की जो लेंथ थी उसको मैं दोगुना कर दूं तो हमारे resistance पर क्या फर्क पड़ेगा, तो resistance भी सर क्या हो जाएगा, दुगना हो जाएगा। ऐसे ऐसे क्वेश्चन यहाँ से पूछ लेता है, ये फार्मूला इसमें लगेगा। और धन्यवाद, अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो सब्सक्राइब करना न भूलें और इस वीडियो को शेयर करना न भूलें। धन्यवाद।